हेलो एब्रिवन, बेलकम बन्स अगेन तो कभीताई छेयर, आज का ये वीडियो आपके सामने न्यू ओनलाइन आर्ट कॉंटेस्ट की जानकारी प्रस्तुत करेगा, सो लेट्स कंटिन्यू सिंटैक्स इट इंस्टिट्यूट चलिए जानते हैं कि आप किते क्रियेटिव हैं, पार्टिस्पेट करें डिटल पोस्टर कॉंटिशन में विन कर एक्साइटिंग प्राइज़ थीम लाजडेट एंट्रीज के आरे में अब हम जानते हैं, आपको उता दे कि सिंटैक्स इट इंस्टिट्यूट इस कॉंप्टिशन को होश्ट कर रहे हैं, डिजिटल पोस्टर मेंकिंग कॉंप्टिशन होगेजन ऑफ गनेश चतुर्थी, आपको बता दे कि यहां पर थीम यानि टॉपिक है पोस्टर और इलस्ट्रेशन ऑन लॉड गनेशा, वी आर इंट्रिस वं 4 सेप्टेंबर 2022 तो 7 सेप्टेंबर यानि 7 सितंबर इसकी लाजड डेट है, आफ्टर 7 सेप्टेंबर, मिड़नाइट कोई भी एंट्रिस एंटर्टेन नहीं करी जाएंगी, अपनी एंट्रिस को सम्मिट करने के लिए उन्हें मेल करें, at syntaxcarrier at the rate gmail.com, footer of the poster must include name of the participant, इसके अलावा आपको बता दे की, rules में, after the submission of your entries, आपके posters को official social video handle जैसे की, facebook, instagram पर upload किया जाएगा, of syntax IT institute, इसके अलावा, winners will be announced based on more number of likes and comments on their poster, size of poster आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इन तीनों में से एक होना चाहिए, use your own creativity, do not use templates, और copyright images, इसके अलावा, winners of the competition, 12 September 12, September 2022 को announce की जाएंगे, winner को some exciting gifts मिलेंगे, second and third runner-up को some goodies मिलेंगे, और इसके लाब a certificate of appreciation, next will get a digital certificate of participation, so what are you waiting for, सबको बताएं कि कितने creative आप हैं, thank you, अगर ये information जरा भी useful लगी हो, तो प्लीज इस वीडियो को like करें, अपने friends के साथ, related के साथ share करें, और ऐसी informative वीडियो समय समय पर देखने के लिए, इस channel को subscribe करना ना भूले, साथ ही new वीडियो की notification के लिए bell icon को all पर click करें, और हाँ अपना feedback comment section में जरूर बताएं, तो मिलते हैं फिर एक new latest update के साथ, till then अपना बहुत ध्यान रखिए, thanks for watching, thanks to everyone.